अबस्कार दोस्तों मैं आपके अपनी यूटूब चैनल में आपका स्वावत करती हूं तो दोस्तों आज हम आपको देखाने वाले कि हम कैसे अनाज की फ्रेशंग करते हैं कैसे उसे धुलते हैं कैसे सुखाते हैं और कैसे उसे चान के हम तयार करते हैं पिस्वाने के लिए तो चलिए आए देखते हैं अनाज की फ्रेशंग तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हों कि इसमें हमारा जो चेहरा है वो देखाई नहीं दे रहा कि मैंने कैमरा रख दिया था इसके बाद वो बैक कैमरा चालू था और मुझे पता ही नहीं चला कि इसमें हमारा मतलब है चेहरा आ रहा कि नहीं आ रहा इसके बाद जब मैंन निखाती हुमें आपको और पास देख तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम लोग ऐसे ही अनाज धूलते हैं घर में और गाव में ऐसे ही सब लोग धूलते हैं तो अब मैं आपको दिखाना चाहती हूं कि हम नैसे डलिया में डाला और यहां पर उडेल दिया ताकि जो इसका आश्ट्रा पानी है वह भी न दालके और छट में भी सुखा देती हैं लेकर अभी बरसात का मौसा में तो छट में डालेंगे चार पाई में डालेंगे से और जो हमारा भी बकाया है वो भी इसको निकाल लेते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने चार पाई बिचा दी हैं और अब हम अन तो फ्रेंड्स मुझे इस चीज़ का बहुत बुरा लग रहा है की मेरा चेहरा नहीं आपा रहा है वीडियो में और मैं कोसिसных वीडियो में वीडियो में ब्राइल ङक्यार और कोई यह बॉत पकट में श्यौका में जैश को आपको कुए अच्छाश ब्र대ह करें सब्सक्क्राइब Сп сторशिता पहत है जरुवार देति को सब्सक्राइब एक डली बने भरके और चार पाई में डाल रही है लिए लोग है जो दिखे अगिनका से यहां पर मेरी मम्मी प्ला रहा रही है और आपि केमरा रखके जा रही हूं को देखे इस प्रकार से रटांड करके और पुठी चार पाई में फैला देना है अब चरल नहीं हैlt तो फ्रेंट मुझे लगता है इस वाली चार पाई में आज थोड़ी ज़्यादा हो गया इसलिए मैं इसे थोड़ा-थोड़ा करके बाहर निकार रही हूँ क्योंकि अगर वो मोटा है तो फिर सूख नहीं पाएगा क्योंकि हबा चल रही है बार साथ का मौसा में ठंडी ठंडी हबा चल रही तो वो सूखने की वज़े वो ऐसा ही बना रहेगा और फूल जाएगा इसलिए अनाज को थोड़ा पतला करके ही फैलाना है और देखते हैं दोस्तों मैं कोसिस करती हूं कि मैं अच्छा से अच्छा ब्लॉग बनाऊं अच्छा से अच्छा वीडियो बनाऊं लेकर अगर फिर भी नहीं बन पाता है तो आप कमेंट करिएगा मैं कोसिस करूंगी और अच्छा बनाने के लिए तो फ्रेंट जैसा कि आप देख सकते हैं कि अगली सुबा हो चुकी है और बारिस भी शुरू हो गई है जैसा कि मैंने बताया था आपको कि कितनी भी टाइम इंबरिस तुरू हो जाएगी जबकि हमारा अनाज है जो सुख चुका है और अब हमारी मम्मी से सुख दूबल फटक रही है और मैं उसे साफ कर रही हूं उसमें कहीं कुछ रह तो नहीं गया है देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से करके मम्मी भी हमारी देखती जा रही है और मैं भी उनके साथ साथ काम कर रही हूं आप एक बात मैं और आप लोगों को बता देना जाती हूं कि जो सहरों में बोरियों में आटा आता है मिल वाला वो साइदे इतनी अच्छी तरह से फ्रेज होके तो नहीं आता होगा जितनी अच्छी तरह से हम अनाज को फ्रेज करते हैं साफ करते हैं और फिर पिस्वाते हैं ये एक दम बिकोल सुद्ध रोटी बनती है और वो मिलावटी होता है पता नहीं कैसा तो मैं सभी को यही कहूंगी कि अपना अनाज खुछ से धुल के इपे सुआएं जो सिहत के लिए अच्छा रहेगा तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो अनाज था वो हमने पूरा एक एक करके उसके कंकर निकाल लिये हैं और ममी ने पूरा उसे सूपे के बल साप कर दिया है और मैंने बोरी में भर दिया है जैसा कि आप देख सकते हैं अब हम इसे ले जाएंगे पिस्वाने विडियो अच्छा लगा हो तो कमेट जरूर करना धन्यवाद कर दो